हेलो एवरीवन, हम लोग geometry देख रहे थे एप्टीट्यूड में, जहाँ पे प्रीवियस लेक्चर छोड़ा था वहीं से आज का लेक्चर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। तो रोम्बस पढ़ेंगे बेटा आज के लेक्चर में। देखो रोम्बस की क्या खास बात है, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ठीक है, अपोजिट एंगल इक्वल रहते हैं, सारी के सारी साइड बराबर होती है, तो आपको पता ही है रोम्बस में एरिया होता है बेटा half into A into B, A और बी डायगोनल्स होती हैं इसकी, हाफ कर दो इनका तो हमारे पास एरिया आ जाता है, and diagonal bisect each other and perpendicular to each other, ठीक है। थोड़ा थोड़ा सा मैं आपको अगर चाहते हो तो प्रूफ दे देता हूँ, जरूरत तो नहीं है लेकिन फिर भी थोड़ा सा दे देता हूँ ताकि थोड़ा सा माइंड आपका वाइड ओपन अप हो जाए। देखो बेटा रोम्बस में पहली बात तो ये तो पता होना चाहिए कि all sides are equal. Rhombus और स्क्वायर में बेसिक डिफरेंस तो यही होता है कि स्क्वायर में 90 डिग्री का एंगल है, हर हर एक एंगल 90 डिग्री है, लेकिन रोम्बस में क्या है, हर एक एंगल 90 नहीं है, है ना, लेकिन क्या है कि अपोजिट एंगल बराबर है बस, ठीक है, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल. हाँ, तो आप ऐसे कह सकते हो कि square is a special case of rhombus only, है ना, जिसमें सारे एंगल 90 डिग्री है। तो every square is a rhombus but every rhombus is not a square, है ना। जैसे ये मैंने आपको एक रोम्बस दिखाया जो कि स्क्वायर नहीं है। बेसिक बेसिक बातें हैं, मेरे ख्याल से मुझे इसमें इतना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहिए, ये सब चीजें आप सब पहले से जानते हैं। जो जो बातें मैंने बोली हैं अगर आप लिखना चाहते हो तो आप लिख सकते हो, मैंने नहीं लिखी just to save the time. ये मेरे ख्याल आप शायद सेवन्थ एट्थ क्लास में ये सब पढ़ा हुआ होगा आपने। चलो अब थोड़ी थोड़ी बातें शायद मुझे लग रहा है आपने इतना पहले पढ़ा था भूल गए होगे, तो कुछ कुछ बातों का मैं आपको प्रूफ भी दे सकता हूँ अगर आप चाहो तो, ठीक है। तो देखो बेटा हम क्या करते हैं, मैं आपको पहले तो ना ये बताता हूँ कि diagonal bisect each other and perpendicular to each other. तो डायगोनल बाइसेक्ट क्यों कर रही है, ये, ये देखो, ये और ये बराबर है, ये और ये बराबर है, है ना, तो ये और ये बराबर, ये डबल लगा देता हूँ मैं, ये और ये बराबर है, है ना। ऐसा क्यों है, इसका प्रूफ बहुत इजी आएगा। कैसे आएगा, हम प्रूव करेंगे इसको ट्राइंगल्स की हेल्प से, ठीक है। तो लेट अस सपोज हमने ये ले ली एक्स वाई, ये जेड और ये डब्ल्यू, ठीक है, और ये हम ले लेते हैं से पी, ठीक है, बीच में मैंने ये जो पॉइंट है ये मैंने पी ले लिया। अच्छा, तो आप ये दो ट्रायंगल पकड़ लो, एक्स पी वाई और एक्स पी जेड, ठीक है, ये दोनों कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल होंगे, है ना। क्यों कॉन्ग्रुएंट होंगे? अच्छा, उससे पहले ना मेरे को आपको ये भी बताना पड़ेगा कि ये जो डायगोनल्स चल रही है ना, ये एक्चुअली एंगल बाइसेक्टर है, है ना, मतलब ये और ये एंगल भी बराबर होगा, ठीक है, these two angles are equal, है ना। सिमिलरली ये और ये, ये और ये एंगल बराबर होगा एंड सो ऑन। ये कैसे बराबर होगा बेटा, ये मैं आपको समझा देता हूँ, है ना। देखो इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, ये और ये एंगल हमारे को इक्वल प्रूव करना है। So basically what we can do is, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल, ठीक है, दो दो ट्रायंगल पकड़ो, एक्स वाई डब्ल्यू और एक्स जेड डब्ल्यू, ठीक है। तो क्या करते हैं हम, let me write it, X Y W and X Z W, ये दोनों ट्रायंगल पकड़ लो। तो इसमें एक्स, ये ये पूरी तो डायगोनल बी ये कॉमन हो गई है ना, ये साइड ये साइड बराबर होगी, ये साइड ये साइड बराबर होगी, तो एस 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 से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए, एक्स वाई डब्ल्यू और X Z W. Please check करो आराम से बेटा, ये दोनों ट्रायंगल्स एकदम कॉन्ग्रुएंट हैं। क्यों? क्योंकि ये और ये साइड बराबर है, ये साइड ये साइड बराबर है, क्योंकि पता है ये सारी साइड बराबर है रोम्बस की तो प्रॉपर्टी है, और ये वाली कॉमन साइड है ही है, तो एस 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 से ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए। अब कॉन्ग्रुएंट होंगे तो सारे एंगल्स बराबर होंगे, एंगल बराबर होंगे तो यहीं से ये बात भी पकड़ में आ गई होगी कि why opposite angles are equal in rhombus, ये भी आपको प्रूफ मिलेगा होगा। तो ये पूरा एंगल और ये पूरा एंगल एकदम बराबर होगा, ठीक है। सिमिलरली ये एंगल और ये एंगल बराबर होगा, ये एंगल और ये एंगल भी बराबर होगा। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम ये प्रूव कर गए कि ये जो हमारी डायगोनल्स हैं ये एंगल बाइसेक्टर हैं बेटा, ना प्रूव हो गया ना। अब आप पकड़ो ये ये दोनों ट्रायंगल एक्स पी जेड और वाई, अब आप पकड़ो X P Z and X P Y, ये दोनों ट्रायंगल पकड़ो, ठीक है। इन दोनों ट्रायंगल में मैं आप क्या कहोगे कि एक्स जेड और एक्स वाई ये दोनों साइड बराबर हैं, क्योंकि सारी साइड ही बराबर है। ये बीच में ये जो साइड है ये कॉमन हो गई, और ये एंगल अभी मैंने बोला था एंगल बाइसेक्टर है, तो ये दो, ये दोनों एंगल बराबर हो गए। तो S A S side angle side, S A S से हमने ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव कर दिए। तो अब ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट हैं, तो वहीं से हम समझ गए बेटा कि ये दोनों साइड्स बराबर होंगी, है ना, ये दोनों साइड्स बराबर होंगी, और ऑफ कोर्स एंगल भी बराबर है, तो ये और ये एंगल भी बराबर होगा, और ऑफ कोर्स ये एक स्ट्रेट लाइन थी तो पूरा एंगल 180 डिग्री था, तो और ये दोनों एंगल बराबर हैं अगर, तो 90 90 बैठेंगे, दैट इज फॉर श्योर। तो डायरेक्टली इनडायरेक्टली हम सारा कुछ प्रूव करेंगे बेटा कि जो डायगोनल्स हैं वो बाइसेक्ट करेंगे ईच अदर को, है ना, वो मतलब खुद को बाइसेक्ट कर रही हैं, और साथ साथ ये यू कैन से कि 90 डिग्री के एंगल पे है, है ना। तो ये सारे के सारे एंगल बेटा 90 डिग्री है, ये सभी एंगल 90 है, ठीक है। तो और डायगोनल बाइसेक्ट कर रही है एक दूसरे को, ये भी हम कर गए, और 90 डिग्री के एंगल है ये सारे, ये चारों, ये भी हम प्रूव कर चुके हैं। ये पूरा पूरा एंगल सर्कुलर देखोगे ये तो पूरा बेटा 160 निकलेगा ना, तो ये 90 90 90 90 हो गए सारे, है ना। तो हर एक चीज मैंने प्रूव कर दिया आपको। तो ऑल साइड्स इक्वल, ये तो प्रॉपर्टी है, इसके बिना तो हम क्या ही बोलेंगे, तो बेसिक बात है, रोम्बस में तो होना ही होना है, उसको तो क्या ही प्रूव करें, ये तो ऑब्वियस है, है ना। डेफिनेशन यही कहती है। अच्छा, अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, ये मैंने प्रूव कर दिया अभी, किससे, इससे एक्स वाई डब्ल्यू और एक्स जेड डब्ल्यू वाले ट्रायंगल को कॉन्ग्रुएंट प्रूव करके कर गए। अच्छा, diagonal bisect each other, perpendicular to each other, ये भी हम प्रूव कर गए। अच्छा, अब बचा क्या है बेटा, area half into A into B, ये बच रहा है। तो इसको मैं कैसे प्रूव करूंगा, देखो कॉमन सेंस की बात है, अब मेरे ख्याल से मुझे ज्यादा नहीं बोलना चाहिए। एक्स पी डब्ल्यू और एक्स पी वाई ये दोनों हमने कॉन्ग्रुएंट ट्रायंगल प्रूव करे थे ना, सिमिलरली आप ये दोनों भी प्रूव कर सकते हो, मतलब Y P W, Y P W and डब्ल्यू पी जेड, ठीक है, वाई पी डब्ल्यू, ये ये वाला ट्राइंगल और ये वाला ट्राइंगल डब्ल्यू पी जेड, ये भी कॉन्ग्रेंट होंगे, ठीक है, और आपस में ये भी कॉन्ग्रेंट होंगे ऑफकोर्स। तो मतलब डायरेक्टली इनडायरेक्टली मैं क्या कर रहा हूँ, चार ट्राइंगल हैं, ये चारों के चारों कॉन्ग्रेंट हैं एक दूसरे से। आप प्लीज अपने आप चेक कर सकते हैं, ये मुझे मेरे ख्याल बार बार बोलने की जरूरत नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल कॉमन सेंस की बात है। ये दो प्रूव कर ले तो बाकी आप अपने आप कर सकते हो, इसमें कुछ नहीं है। तो बस इन चारों ट्राइंगल के एरिया का सम अगर आप देखोगे तो that will be the area of this entire rhombus. तो एक ट्राइंगल का एरिया बता दो जरा बेटा कितना होगा। देखो ये तो राइट, और हर एक हर एक ट्राइंगल राइट एंगल ट्राइंगल है ना, तो half into base into height होता था। तो बेस कितना है बेटा, ये एक ए बाई टू, क्योंकि ये ये जो थी बाइसेक्ट कर रही थी डायगोनल से एक दूसरे को, तो ये वाली साइड बेटा कितनी हो जाएगी, मैं एक ट्राइंगल को पकड़ लेता हूँ बस, ठीक है, उससे समझा देता हूँ आपको। आपने पकड़ लिया एक ट्राइंगल, कौन सा बेटा, ये आ, ये वाला एक्स पी वाई पकड़ लो, एक्स पी वाई, ठीक है। अच्छा एक्स पी वाई, ठीक है। अच्छा एक मिनट, शायद मैं एक गड़बड़ कर रहा हूं, है ना, हाँ ठीक है, चलो ठीक है, ठीक है। एक्स पी वाई ट्रायंगल आप पकड़ो, एक्स पी वाई ट्रायंगल आप पकड़ो, और इसमें आप क्या बोलो बेटा, आ, ये half into base into height इसका एरिया होगा ना, तो area half into A by two, क्योंकि ये ये बाइसेक्ट कर रही थी डायगोनल से एक दूसरे को, इंटू ये बी बी बाई टू है ना, क्योंकि ये वही बात है, डायगोनल एक दूसरे को बाइसेक्ट कर रही थी, तो ये पार्ट कितना होगा, बी बाई टू होगा, बी बाई टू, ठीक है। ऐसे चार हमारे पास ट्राइंगल हैं, तो इसको ऑफकोर्स तो पूरे रोम्बस का एरिया कितना होगा, और सारे ट्राइंगल एक दूसरे के कॉन्ग्रेंट हैं, तो four multiplied by this entire area that is one by two into A by two into B by two, तो ये सब cancelled out, ultimately half into A into B, that is my final answer. So simple, आप पकड़ गए होगे, इसमें कुछ नहीं था बेटा, ठीक है, half into A into B पकड़ गए, ठीक है। तो इजीली हमने ये प्रूव कर लिया। हाँ एक और बढ़िया बात बताता हूँ बेटा, आपको कल को कंफ्यूजन आ सकती है, डायगोनल बेटा बाइसेक्ट कर रही है एक दूसरे को, डायगोनल्स इक्वल नहीं होती इसमें, प्लीज ध्यान रखना, diagonals are not equal, equal नहीं है डायगोनल, प्लीज ध्यान रखना, diagonals are not equal, diagonals bisect each other rhombus में। स्क्वायर में डायगोनल बराबर होती है, वो तो ऑब्वियस ही बात है, स्क्वायर में तो डायगोनल बराबर होंगी होंगी, क्यों? क्योंकि ये देखो ये राइट एंगल ट्रायंगल होगा तो दिस का स्क्वायर दिस का square that will be this का स्क्वायर, और इसका स्क्वायर क्या होगा, दिस एंड दिस का स्क्वायर, तो वो अब सारी साइड्स बराबर है तो ऑफकोर्स डायगोनल तो बराबर होनी होनी है, है ना, और 90 डिग्री है ना, मजे की बात ये 90 डिग्री है, उसके कारण ये सब हुआ है। बट यहाँ पे बेटा ऐसा नहीं है, है ना, 90 डिग्री नहीं है, तो इसलिए आप प्लीज ये ध्यान रखना डायगोनल्स आर नॉट इक्वल, ठीक है, but they bisect each other and perpendicular to each other, ये भी ध्यान रखना है आपको। सब चीजों का मैंने आपको प्रूफ दे दिया, विद हर एक बात मैंने समझा दिया है। तो रोम्बस के बारे में मेरे ख्याल से आपको और कुछ जानने की जरूरत नहीं है, पकड़ गए होगे सारा कुछ। आते हैं अगली स्लाइड पे, ठीक है, चलिए थोड़ा थोड़ा आपको आइडिया लग गया होगा। हाँ जी, अब देखो find area of rhombus if side is 5 centimetre and one of the diagonal is 6 centimetre. सीधा ही मैंने एक अच्छा सा क्वेश्चन बनाया है, मैं ज्यादा मतलब बेसिक बेसिक क्वेश्चन करा के टाइम पास नहीं करना चाहता। एरिया निकालना है आपको। एरिया क्या होता है बेटा, ये, ये डायगोनल और ये डायगोनल है ना, तो half into A into B ये होता है। अब आपको एक डायगोनल तो दे रखी है 6 सेंटीमीटर की, ए मान लेता हूँ 6 है, तो से let us suppose this is 6, this entire is 6, let me use another colour, yellow colour ले लेते हैं। तो ये पूरा बेटा 6 दिया हुआ है आपको। ये डायगोनल मैं कह रहा हूँ मेरे को नहीं दी हुई है ना, ये डायगोनल नहीं दी हुई है। और क्या दे रखा है आपको, आ, एक सा-, एक सा-, one of the side is 5, तो ऑफ कोर्स सारी की सारी 5 है, है ना, क्योंकि एक साइड देते आप पता लग गया होगा कि ये, ये तो ऑफ कोर्स सभी 5 बनेगी। अच्छा, अब क्योंकि ये 6 थी और हमारे को पता है कि डायगोनल बाइसेक्ट ईच अदर और वो भी 90 डिग्री पे, तो ऑफ कोर्स ये एंगल 90, सारी मैंने अभी आपको बताया था सारे सारे एंगल 90 थे। अच्छा, और बाइसेक्ट भी कर रही थी, तो ये 6 है तो बेटा ये कितना बनेगा, ये 3 बनेगा, है ना, क्योंकि बाइसेक्ट है तो ये भी 3 बनेगा। ये, ये पूरा एरिया, ये, ये पूरी साइड 3 है आधी, और ये आधी 3 है क्योंकि पूरी 6 थी इसलिए। तो ऑफकोर्स अब ये 3 है, ये 5 है, और ये साइड आप क्यों नहीं बता सकते बेटा, तो आप क्या, ये तो, ये तो बेसिक रूल है 3 4 5 वाला, है ना। तो 5 का स्क्वायर इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, क्योंकि ये, ये राइट एंगल ट्रायंगल आप पकड़ लो, this is right angle triangle Pythagoras theorem से 5 का स्क्वायर इज इक्वल टू 3 का स्क्वायर प्लस एक्स का स्क्वायर, और एक्स, एक्स का स्क्वायर आपको, आप, आई थिंक एक्स आपको पता है 4 आना ही आना है, नहीं पता तो प्लीज आप अपने आप चेक कर लो, मैं टाइम पास नहीं करूंगा। 3 4 5 वाला रूल आपको पता होना चाहिए, पाइथागोरस थ्योरम में बहुत बार यूज होता है, तो 4 ही आएगा फाइनली, नहीं तो आप यहाँ पे एक्स की वैल्यू कैलकुलेट कर लेना, 4 ही निकल के आएगा। हाँ जी, तो 4 निकल के आया तो टोटल ये कितना हो जाएगा बेटा, आधा 4 है तो ये आधा, ये दूसरा भी 4 4 8 हो जाएगा, तो ये कितना बी कितना बन जाएगा 8, तो 1 half into six into eight is my answer. तो सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, तो 24 centimetre square is my answer. So simple, पकड़ो आराम से, बताओ कोई डाउट है तो पूछो, नहीं तो मैं अगली स्लाइड पे आ रहा हूँ। आ जाओ, ठीक है, चलिए, आई होप पकड़ गए हो गया। और वो वही बात है, रिकॉर्डेड सेशन है, क-, डाउट तो पूछना है तो कमेंट में पूछो भैया ना, <laughs> अभी लाइव कैसे पूछोगे आप मेरे से जब वीडियो देख रहे हो तो। चलो आ रहे हैं अगली स्लाइड पे। पैरेललोग्राम, पैरेललोग्राम बेटा क्या कहता है, देखो opposite sides are equal. Parallelogram कैसे बनाते हैं, आई होप ये सबको बनाना आता होगा। अपोजिट साइड्स इक्वल ये, ये ऐसे होती है, ये आपको पता है, ठीक है। अच्छा, opposite angles are equal, opposite angles भी बराबर होते हैं बेटा, ये और ये एंगल बराबर होगा, सिमिलरली ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर होगा, ठीक है। अच्छा, उसके बाद क्या कह रहा है, area is base into height, base into height, तो ये बेस हो गया, तो ये हाइट ले लो आप, लेट अस सपोज ये मैं एक अलग कलर से लूं आपको अच्छा लगेगा, ये ऐसे ये ले लिया मैंने, ठीक है। हाँ जी, तो ये, ये हाइट हो गई और सपोज कर लीजिए ये बेस हो गया, तो base into height is the area. Why, why this is so very very easy. आप क्या करो बेटा, ये जो ट्राइंगल है ना, ये, ये जो छोटा सा ट्राइंगल है, इसको उठाओ यहाँ से और इस तरफ ले आओ, ठीक है। उसको उठा करके इधर लाओगे तो इमेजिन करो रेक्टेंगल बन जाएगा, और रेक्टेंगल में तो आपको पता ही है बेस इंटू हाइट।
ठीक है, मतलब एल इंटू बी वही एरिया होता है तो वही बन के आएगा। आई थिंक आपको समझ में आया होगा। क्या कर रहे हो बेटा, यहाँ से ये, ये ट्रायंगल आप हटा दो और इसी ट्रायंगल को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दो, तो देखो बेटा ये रेक्टेंगल नहीं बन गया पूरा, ये एक रेक्टेंगल नहीं बन गया, ठीक है। और ये, ये, ये चीज उठा करके इधर लेकर के आए थे आप ऑफ कोर्स, तो फिर ये पूरा पार्ट क्या हो जाएगा बेटा, ये पूरा पार्ट ये बेस ना हो गया, ये पूरा बेस हो गया और ये हाइट हमारी थी, तो base into height, length into breadth, area of rectangle. तो बस कुछ नहीं किया आपने, यहाँ से ये छोटा सा टुकड़ा उठाया ट्रायंगल का, उठा करके इधर पेस्ट कर दिया, तो पेस्ट करते ही हमारे पास रेक्टेंगल बन गया। तो ये बेस हमारा पूरा एज इज ये रहेगा, क्योंकि ये एक्स्ट्रा पार्ट था, ये एक्स्ट्रा इधर आ चुका है, तो अल्टीमेटली ये बेस ही रहेगा और ये हाइट तो थी थी है ना। तो base into height that is area of rectangle is L into B, तो बेस इंटू हाइट हमने यहाँ पे बोल दिया। वेरी वेरी इजी, ये आपको प्रूफ मिल चुका है। Perimeter is two into L into B, ये एल प्लस बी आपको समझ में आ ही रहा है, है ना। तो ये हमारा अगर पैरेललोग्राम है तो ये हमारी लेंथ हो जाएगी और सपोज कर लीजिए हमारी ब्रेड्थ हो जाएगी। तो लेंथ, ये भी लेंथ है, अपोजिट साइड्स आर इक्वल, तो ये ब्रेड्थ है और ये भी ब्रेड्थ है, ठीक है। अपोजिट एंगल्स आर इक्वल, इसका प्रूफ आप अपने आप से कर सकते हो, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं, क्योंकि अपोजिट साइड्स आर इक्वल तो आप बीच में ये एक डायगोनल बना दो तो आप क्या बोलोगे, ये देखो बेटा ये साइड कॉमन होगी, ये लेंथ और ये लेंथ बराबर होगी, ब्रेड्थ और ब्रेड्थ बराबर होगी, तो ये दोनों ट्रायंगल आपस में कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो गए। ये दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव होते ही ये वाला एंगल और ये वाला एंगल बराबर आ जाएगा। ये बात समझ आ रही है कि नहीं? नहीं समझ आ रही तो लो बेटा मैं ग्रीन कलर से दिखा देता हूँ। ये वाला ट्रायंगल पकड़ो बेटा और ये वाला ट्रायंगल पकड़ो, तो ये तो साइड कॉमन ही हो चुकी है, ये लेंथ और ये लेंथ बराबर, ये ब्रेथ और ये ब्रेथ बराबर, हमारे को पता ही है। तो ultimately triple S S S S से ये दोनों triangle congruent proof, congruent proof तो ये दोनों एंगल बराबर होने होने, सेम सेम सिनेरियो आप ऐसे ये ट्रायंगल बना करके, ये डायगोनल बना करके ये भी प्रूव कर सकते हो आप, है ना। तो let me use another colour से पिंक कलर ले लेता हूँ, तो ये, ये, ये और ये एंगल भी बराबर आ जाएंगे, सेम, सेम अभी जो कंसेप्ट बताया उससे। आई होप आप पकड़ गए होंगे, इसमें ज्यादा कोई खास टेक्निकलिटी है नहीं। शाबाश, नोट डाउन करो, अगली स्लाइड पे जंप करूंगा। हो गया, ठीक है। अब देखो बेटा, base is two times the height, if area 72 find the height. बकवास सा क्वेश्चन है। Base into height that is the area of, ये पूरा क्वेश्चन मैंने नहीं लिखा है, आप समझ गए पैरेललोग्राम का क्वेश्चन है। बेस इंटू हाइट इज 72। अच्छा, base is 2 times the height, 2 times the height, 2h into h that is equal to 72, h square is equal to 36, h is equal to 6, so simple है ना। तो, uh, फाइंड हाइट, हाइट हमने निकाल दी, 6 आ जाएगी, सो सिंपल। पकड़ गए होगे, इसमें ज्यादा कोई खास था नहीं। कर लो शाबाश नोट डाउन, नेक्स्ट स्लाइड पे जंप करेंगे। हमारा बेटा ट्रेपीजियम, ट्रेपीजियम बेटा कैसे बनता है, ये आई थिंक आपको पता होगा, ऐसे बनता है ट्रेपीजियम, है ना। ये दोनों साइड पैरेलल होती हैं और ये of course non parallel sides है। हाँ जी, बेसेस आर पैरेलल, ये हम देख ही पा रहे हैं, दोनों पैरेलल हैं, ये बेस बोल रहे हैं हम, this two are parallel. No sides need to be equal, कोई साइड बराबर नहीं है, जैसे कोई, कोई इतनी जा रही है, कोई लंबी जा रही है, कोई छोटी, ऐसे कोई जरूरी नहीं कि सारी, मतलब कोई साइड्स बराबर हो एंड सो ऑन, ऐसा कुछ नहीं है। No angles need to be equal, कोई एंगल बराबर नहीं है यहाँ पे। अच्छा, nothing special for diagonal, diagonal के लिए मैं कोई बात नहीं बोलूंगा कि बाइसेक्ट करेंगी बराबर एंड सो ऑन, कुछ नहीं है। एरिया क्या होता है बेटा, half into sum of its parallel side multiplied by distance between them. तो एरिया क्या है, सम ऑफ पैरेलल साइड्स कर लो, ये साइड और ये साइड इनको ऐड कर लो, मतलब लेट मी लेबल देम, A B C and D, ठीक है। तो इसका इस ट्रेपेजियम का एरिया क्या होगा, half into A B plus में C D, A B plus में C D multiply by distance between them, distance between them मतलब ये हाइट हो गई, से ये एच मान लेते हैं हम, तो ये एच से मल्टीप्लाई कर दोगे आप, ठीक है। ये एरिया आता है। अच्छा, ऐसा क्यों आता है बेटा, that is also very very easy. इसको आप, ये मेरे सामने ही है, ये आप समझ पा रहे होगे डिस्टेंस, क्योंकि पैरेलल लाइंस है तो ये एच है तो ये भी ऑफकोर्स एच ही रहेगा ना। तो इस ट्रायंगल का एरिया कितना होगा, इसको पकड़ लो और इस ट्रायंगल के एरिया को पकड़ लो, इन दोनों एरियाज को ऐड करो और अल्टीमेटली ये क्या बच, बच जाएगा, ये एक रेक्टेंगल बच जाएगा, तो उस रेक्टेंगल के एरिया को ऐड कर लो तो वही आंसर आ जाएगा घुमा फिरा करके। आप अपने आप चेक कर सकते हो बेटा, इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। तो अगर आप चाहते ही हो कि चलो यार मैं एक मिनट में इसको दिखा देता हूँ, देखो आप क्या बोलोगे, हाफ इंटू ये इस वाले एरिया को निकाल रहा हूँ, इस ट्रायंगल का एरिया, क्योंकि ये तो हाइट आपने बनाई थी उतना 90 डिग्री अपने आप से ही है, कंस्ट्रक्शन हमने ऐसे करी है, तो half into H into C X, इस ट्रायंगल का एरिया आ गया, इस वाले ट्रायंगल का एरिया क्या आएगा, plus half into D Y into H, इस वाले ट्रायंगल का एरिया आ गया, और इस वाले रेक्टेंगल का एरिया क्या आएगा, H into A B, H into A B, H into A B, ठीक है। चलो शाबाश। अब आप क्या करो, इनको आ, आप क्या कर सकते हो, यहाँ से आप हाफ ले लो कॉमन, ठीक है। तो अल्टीमेटली क्या आएगा, ये एच इंटू या एच बाई टू कॉमन ले लेता हूँ यहाँ से, है ना, क्योंकि यहाँ पे भी ये एच बाई टू है और यहाँ पे भी ये एच बाई टू बैठा है, तो एच बाई टू कॉमन आ गया, सी एक्स प्लस में डी वाई, ठीक है, प्लस में एच इंटू ए बी, तो सी एक्स प्लस में डी वाई कितना हो गया बेटा, सी एक्स प्लस में डी वाई, साथ में ये ए बी और चाहिए आपको, है ना, तब जाकर के पूरा ये, ये साइड बन जाएगी, कौन सी, सी डी बन जाएगी पूरी साइड, है ना। एक्स वाई साथ में और चाहिए, X Y is nothing but your A B, क्योंकि ये तो आप बाय कंस्ट्रक्शन देख ही पा रहे हो, दोनों बराबर है, तो कोई बात नहीं, देखते हैं अभी हम और इसमें क्या कर सकते हैं, है ना। तो ये, ये क्या, अच्छा ये एच था, हाँ अच्छा जी। तो अब हम क्या करते हैं, मैं इसको ऐसे बोलूंगा एच बाई टू सी, और ये एच भी ले लेते हैं, तो अल्टीमेटली क्या बन के आ जाएगा, एच बाई टू, ओ तो ये टू इंटू ए बी लिख दूं मैं अगर, तो बात बन जाएगी, है ना। ये देखो, ये बस तो वो थोड़ा हेर फेर करना और कुछ नहीं करना, है ना। तो मैं क्या करता हूँ, इसको लो H by two into two कर देता हूँ, ठीक है। तो फिर ये एच बाई टू इधर आ जाएगा, इसको भी मैं बाहर ही ले आता हूँ, तो ये क्या बन जाएगा बेटा, सी एक्स प्लस में डी वाई प्लस में ए बी प्लस में ए बी, क्योंकि ए बी इंटू टू था, तो ये पूरा पार्ट क्या हो गया, ए बी और एक्स बराबर था ना, ये देखो एक्स वाई, ए बी और एक्स वाई दोनों बराबर थे, तो अल्टीमेटली ये क्या बन के आएगा, एच बाई टू, और साथ में ये, ये पूरा हो गया क्या, सी डी, और ये होगी ए बी, ये हो गई सी डी पूरी, और साथ में ए बी हमारे पास था ही था।
तो यही तो हमारे को चाहिए था, half into C D plus में ए बी इंटू हाइट, यही आया था, sum of parallel side into height. तो वेरी वेरी इजी, इसमें कुछ था नहीं, एरिया भी हम प्रूव कर चुके हैं। चलो शाबाश, नोट डाउन करो, एक साइड पे जंप करूँगा। प्रूफ बेटा इसलिए दिखाता हूँ ताकि थोड़ा माइंड वाइड ओपन अप हो जाएगा आपका, और जो भी कुछ क्वेश्चंस आएँगे वो आप अटेम्प्ट करने वाले बनोगे। शाबाश, हो गया नोट डाउन, आ रहे हैं आगे। चलो अब देखो क्या कह रहे हैं, difference between parallel side is 4 centimetre, perpendicular distance between them is 19 centimetre, area is 475 centimetre, find length of parallel sides. देखो difference between parallel side is 4 centimetre, अच्छा difference between parallel side is 4 centimetre, perpendicular distance between them is 19 centimetre. तो लो perpendicular distance between them is 19 centimetre, और distance, difference between parallel sides is 4 centimetre. तो ये x हो गया, तो फिर ये x प्लस 4 हो गया, ऐसे आप समझ पा रहे होगे ऑब्वियसली। अच्छा, उसके बाद area is 475 centimetre, find length of parallel sides, ये बताना है आपको। तो एरिया क्या होता है बेटा, half into height, height is 19 into x into x plus 4, sorry, x plus x plus 4 हो जाएगा ना, sum of parallel side, x plus x plus 4 which comes out to be 475 centimeter square इसने क्या रखा है। तो अल्टीमेटली ये कितना बन के आएगा बेटा, आ, ये टू एक्स प्लस में 4, that will be equal to 475 into two upon 19, या पकड़ गए होगे। तो x plus two that will be equal to 475 upon 19, है ना। तो ये आप डिवाइड कर लेना बेटा जो भी आएगा, और माइनस टू करके आंसर निकल जाएगा, इसमें कोई खास बात है नहीं। ये आप प्लीज अपने आप करके देख लेना, नोट डाउन करो, मैं अगली स्लाइड पे जंप कर लूँगा। आ रहा हूँ बेटा अगली स्लाइड पे, आई होप आपने कर लिया होगा नोट डाउन। चलिए नेक्स्ट है बेटा सर्कल। सर्कल का एरिया आई थिंक सबको पता होगा, pi r square, circumference 2 pi r, इसमें तो मेरे ख्याल से मुझे बोलने की जरूरत नहीं है, सबको पता होगा। आते हैं सीधा सवाल पे, if radius is double then area और सरकमफ्रेंस के बारे में आपको बताना है। रेडियस आपने डबल कर दिया तो एरिया पे क्या फर्क पड़ेगा और सरकमफ्रेंस पे क्या फर्क पड़ेगा। वेरी वेरी इजी क्वेश्चन, कुछ नहीं है। तो रेडियस अगर पहले आर था तो अब क्या हो गया बेटा टू आर, तो पहले एरिया क्या था पाई आर स्क्वायर, तो अब क्या हो जाएगा पाई टू आर का whole square, that is 4 pi r square. तो रेडियस कित-, तो एरिया कितना हो गया बेटा 4 टाइम्स, और सरकमफ्रेंस क्या होती थी टू पाई आर, तो अब क्या हो जाएगी two pi into two r, तो it comes out to be 4 pi r. तो ये बेटा कितनी हो गई है 2 टाइम्स, और ये कितना हो गया 4 टाइम्स, तो सरकमफ्रेंस 2 टाइम्स हो जाएगी, एरिया 4 टाइम्स हो जाएगा। ये तो महाबकवास ऐसी क्वेश्चन मैंने डाला है, आप पकड़ गए होगे। आ रहे हैं आगे। अच्छा, if radius decrease by 50% and percentage decrease in area, radius आपने पंद्रह, पचास परसेंट से डिक्रीज कर दिया, तो आर था तो अब क्या हो गया बेटा r by two, of course 50% decrease मतलब r by two, then percentage decrease in area, तो एरिया में कितना डिक्रीज होगा, तो पहले क्या था पाई आर स्क्वायर, अब कितना हो जाएगा पाई आर बाई टू का whole square, that is nothing but pi r square by 4।
ठीक है, तो पहले पाई आर स्क्वायर था, अब कितना हो गया, pi r square by four हो चुका है। तो अल्टीमेटली आप क्या कहोगे बेटा, कितना डिक्रीज हो चुका है, ध्यान से सोचोगे ना पता लग जाएगा। इमीडिएट बेसिस पे अगर आपका दिमाग ठीक ठाक चल रहा है तो मैं बोलूँगा पचहत्तर परसेंट डिक्रीज हो चुका है बेटा। अगर आपको समझ आए अच्छी बात है, नहीं तो मैं ऐसे समझाता हूँ। देखो बेटा आप क्या करोगे, फाइनल वैल्यू क्या है बेटा, pi by four r square. अच्छा इनिशियल वैल्यू क्या है बेटा, पाई आर स्क्वायर अपॉन क्या है, इनिशियल वैल्यू इंटू हंड्रेड। ये एक लाख एक बार मैं आपको फॉर्मूला बता चुका हूँ, final value minus initial value upon initial value into hundred. यही होता है परसेंटेज इंक्रीज या डिक्रीज निकालने का तरीका। तो अब यहाँ से बेटा क्या निकलेगा, ये माइनस थ्री बाय फोर है ना, minus three by four pi r square, minus three by four pi r square upon यहाँ से भी क्या निकलेगा, pi r square into hundred, ये कैंसल्ड आउट। तो अल्टीमेटली आप देख पा रहे होगे पच्चीस, तो माइनस सेवेंटी फाइव, तो minus seventy five means what, seventy five percent. Of course negative में आया आंसर तो डिक्रीज होगा, minus seventy five percent decrease हुआ, ठीक है। तो यहीं से मैंने देखते ही बोल दिया था, अब, अब pi r square by four मतलब point two five pi r square हो गया ना। मैंने सीधा पता है कैसे बोला था, point two five pi r square हो चुका है। तो पॉइंट टू फाइव होने का मतलब क्या हुआ, पहले पाई आर स्क्वायर था, point two five pi r square हो चुका है, तो मतलब पिचहत्तर परसेंट घट चुका है। सोचोगे तो आंसर पता लगेगा बेटा, थोड़ा सा मैथमेटिकल है और कुछ नहीं, हमने प्रॉपर प्रूफ भी दे दिया आपको। चलो शाबाश, नोट डाउन करो, एक स्लाइड पे जंप करूँगा। आ रहे हैं आगे। हाँ जी, wheel make one thousand revolution in covering distance of eighty eight kilometre, find the radius. बहुत आसान है। हाँ, हजार revolution in covering a distance of eighty eight kilometre, तो हजार रेवोल्यूशन किए हैं उसने, तो एक रेवोल्यूशन में वो कितना डिस्टेंस कवर करेगा बेटा, देखो ये व्हील है, ठीक है, दिस इज अ व्हील, तो एक रेवोल्यूशन में ऑफ कोर्स वो कितना डिस्टेंस कवर कर जाएगा, two pi r, two pi r is the circumference of the circle. ये तो बहुत बेसिक बात है, समझते हो कि नहीं भाई। सर्कल जैसे ये देखो यहाँ पे फिलहाल आप खड़े हो तो ये पूरा रिवॉल्व करके आगे बढ़ेगा, इमेजिन करने की कोशिश करो तो ये, ये यहाँ पे सपोज करो खड़ा होगा तो ये डिस्टेंस कितना ये कवर कर चुका है लीनियर टू पाई आर, क्योंकि पूरे स-, इस सर्कल के सर्कमफ्रेंस से टू पाई आर है, इसलिए थोड़ा इमेजिन करो समझ में आ जाएगा, इसमें कुछ नहीं है। हाँ जी, तो हजार रेवोल्यूशन करें, हजार इंटू टू पाई आर के एटी एट किलोमीटर आया है, तो फाइंड द रेडियस, तो एटी एट थाउजेंड आप कह सकते हो मीटर्स, तो ये हजार हजार उड़ जाएगा। तो प्लीज आर की वैल्यू यहाँ से निकाल लेना जो भी आएगी, मैं यहाँ पे टाइम वेस्ट नहीं कर रहा, ठीक है। पाई की वैल्यू आप ले लेना बाईस बटे सात, आंसर आ जाएगा। थोड़ा जल्दी जल्दी आप चेक कर लेना अपने आप, है ना। आई होप आप पकड़ पाए, तो हो ही जाएगा। चलो यार एक मिनट लगेगा, इसमें कुछ है नहीं, है ना। इजी मैंने न्यूमेरिकल भी बनाया इजी ही। तो टू इंटू बाईस अपॉन सात into r that is equal to eighty eight, तो r will be equal to eighty eight into seven upon forty four two, तो फोर्टीन मीटर, सो सिंपल, चौदह मीटर है, है ना। मेरे ख्याल से आप पकड़े होगे, इसमें कुछ नहीं। चलो शाबाश, कर लो नोट डाउन, आ रहा हूँ आगे। Number of revolution a wheel of diameter 40 centimeter make in traveling a distance of 176 meter is, तो ये बकवास है भाई, x into 2 pi r that will be equal to 176 meters, है ना। नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस इनटू एक रेवोल्यूशन में कितना डिस्टेंस कवर होता है 2 पाई आर, तो that will be equal to 176 centimeter. और रेडियस कितना गिवन है, अच्छा डायमीटर 40 है, तो टू आर होता है ना, डायमीटर इज टू आर, तो दैट इज 40, तो कितना x इंटू बाईस बट्टे सात इंटू चालीस सेंटीमीटर है ये, और यहाँ पे मीटर है, प्लीज ध्यान रखना। तो इसको आप 170, यही यही होता है, बस छोटी छोटी मिस्टेक होती है, मीटर सेंटीमीटर में गड़बड़ होती है, तो ये सेंटीमीटर में सारा कन्वर्ट कर लेना, one seven six double zero आ जाएगा ये। अच्छा जी, तो that is one seven six double zero. तो अल्टीमेटली अब आप क्या बोलोगे, x will be equal to one seven six double zero divided by forty into seven upon twenty two. तो ये फोर पे जाएगा, फोर फोर द सिक्सटीन, बचा वन फोर फोर द सिक्सटीन, ये ट्वेंटी टू, तो ये कितने पे चला जाएगा, ट्वेंटी पे, तो एक सौ चालीस सेंटीमीटर। प्लीज ध्यान रखना बेटा, ये गलती कराओगे 140 मीटर भी आपको नजर आ सकता है, बट आंसर 140 सेंटीमीटर आएगा। सॉरी, क्या कर रहे हैं हम, सेंटीमीटर मीटर का तो कोई चक्कर ही नहीं है, नंबर ऑफ रेवोल्यूशंस बतानी थी आपको, ये सब कट कटा जाएगा ना बेटा, है ना। ये कितना था, ये हमारा था सेंटीमीटर में आंसर, है ना, और ये टू पाई आर से जो भी आप आंसर निकाल रहे हो वो भी सेंटीमीटर में आ रहा है, तो सेंटीमीटर बटा सेंटीमीटर वो कैंसल्ड आउट, तो 140 revolution is my answer. Please ध्यान रखना, ठीक है, कोई यूनिट नहीं होगी क्योंकि नंबर बताना था हमारे को। चलो शाबाश, कर लो नोट डाउन, आ रहे हैं आगे, हो गया, ठीक है। नेक्स्ट देखो बेटा, circle circle of largest possible area is inscribed in a square whose diagonal is five root two, the circumference of the circle is. ये ध्यान रखना बेटा, जो भी ये इस, जैसे ये हमने स्क्वायर बनाया तो ये लार्जेस्ट सर्कल जो आप इसके अंदर डालोगे उसका बोलते हैं इन सर्कल, और एक जो बाहर बनाओगे ना, जो इसको जस्ट इंस्क्राइब कर रहा हो, उसको हम बोलते हैं सरकम सर्कल। ये बेसिक बेसिक टर्म्स है, आपको पता होनी चाहिए। तो मैंने ढंग से बनाया नहीं है बट आप समझ पा रहे होगे, तो मैं इसको दिखाता हूँ बेटा, इसको हम बोलते हैं इन सर्कल, इन सर्कल, और जो बाहर वाला है इसको हम बोलते हैं सरकम सर्कल, क्योंकि ये ये बस स्क्वायर को कवर अप कर रहा है, है ना। तो ये क्या, ये सरकम सर्कल का मतलब क्या होगा, सर्कल के अंदर लार्जेस्ट स्क्वायर आपने जो घुसाया तो <clears throat> तो हमारे पास सरकम सर्कल आएगा, और स्क्वायर के अंदर लार्जेस्ट पॉसिबल सर्कल घुसाया तब हम उसको इन सर्कल कहेंगे। इन क्यों कह रहे हैं, क्योंकि सर्कल के स्क्वायर के अंदर आया है, ठीक है। स्क्वायर के अंदर जो सर्कल आएगा हम उसको बोलेंगे इन सर्कल, जो स्क्वायर के बाहर है उसको हम बोलते हैं सरकम सर्कल। तो सरकम सर्कल का मतलब क्या है, एक सर्कल बनाया आपने और उसके अंदर बड़े से बड़ा स्क्वायर घुसाने की कोशिश करी, ठीक है, तो वो सर्कल हो जाएगा हमारा सरकम सर्कल। आई होप ये बेसिक टर्मिनोलॉजी आपको पता होगी, आपने स्कूल लेवल में ये सब पढ़ा हुआ होगा। तो बस अब अब आपको क्या करना, the circle of largest possible area is inscribed in the square. तो बेसिकली क्वेश्चन किसका है, इन सर्कल का है बेटा। हाँ जी, whose diagonal is five root two, तो स्क्वायर की डायगोनल फाइव रूट टू दे रखी है बेटा, है ना। तो अभी फिलहाल मैं क्या करता हूँ, एक स्क्वायर बनाता हूँ। ये देखो मैं स्क्वायर बनाने की कोशिश में हूँ लेकिन बन रहा है रेक्टेंगल, चलो खैर जो भी है, तो ढंग से बना लेना स्क्वायर, है ना। अच्छा अब क्या कहा है आपको, ये डायगोनल है फाइव रूट टू दे रखी है, ठीक है, तो फाइव रूट टू, तो सर्कमफ्रेंस ऑफ द सर्कल, सर्कल के सर्कमफ्रेंस आपको बतानी है।
तो ये देखो बेटा, ये ये एरिया हो जाए, ये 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 डायमीटर हो गया। तो जो डायमीटर है सर्कल का that is nothing but side of the square. Common sense से आप देख के बता पा रहे होगे, इसमें कोई बड़ी बात है नहीं। जो डायमीटर होगा स्क्वायर सॉरी सर्कल का, that is nothing but side of the square. तो स्क्वायर की साइड बतानी है आपको। अब डायगोनल कितनी दे रखी है, फाइव रूट टू। तो आप क्या बोलोगे बेटा, ये तो आपको पता है स्क्वायर में, ये एक्स मान लो, ये एक्स मान लो, है ना, क्योंकि सारी साइड बराबर होती है, तो एक्स का स्क्वायर प्लस में एक्स का square that is equal to five root two का स्क्वायर, डायगोनल का स्क्वायर, है ना। तो अल्टीमेटली यहाँ से क्या निकल के आएगा बेटा, two x square that will be equal to पच्चीस into two, two two cancel, तो x will be equal to five. So simple, x की वैल्यू फाइव आ गई, मतलब साइड फाइव है, तो ये पाँच हुआ, तो ये भी पाँच, सॉरी ये पूरा पाँच हो गया, है ना, क्योंकि साइड के बराबर था, डायमीटर पाँच हो गया। तो रेडियस पूछा था, तो रेडियस कितना आ जाएगा, ढाई, है ना, टू पॉइंट फाइव। और आपसे वैसे पूछा क्या था, circumference of the circle is, तो ठीक है कोई बात नहीं, टू पाई आर सर्कमफ्रेंस होती है, तो that is nothing but pi into diameter, तो बाईस बटे सात इंटू डायामीटर, डायामीटर हमारे को पता है हमने अभी निकाला है पांच, तो that is my answer, so simple. अच्छा, और ये सेंटीमीटर में था, तो प्लीज ध्यान रखना बेटा, यूनिट ढंग से लिख लेना, बाईस अपॉन सात इंटू पांच centimetre, that is my answer, so simple. पकड़ गए, आ रहे हैं आगे। Find ratio of area of in circle and circum circle of circle, बहुत प्यारा सवाल है, आया हुआ GATE में, ध्यान रखना। हाँ जी, तो ये है हमारे पास स्क्वायर, यही मैंने बोला था ना, इन इन सर्कल सरकम सर्कल, तो ये हो गया बेटा इन सर्कल और ये हो गया बेटा सरकम सर्कल। अच्छा, ये मैंने ढंग से बनाया नहीं है, है ना, प्लीज थोड़ा ढंग से बनाना, ये टच करता हुआ जाएगा ना सबको, है ना, ये सबको। अब देखो मैं फिर भी टच नहीं करा पाया, लो ऐसे कर देता हूँ, चलो ठीक है, ये, ये, ये टच कर रहा है। अच्छा, अब मजे की बात क्या है बेटा, ये ध्यान रखना है हमारे को, ये जो डायगोनल है ना, कुछ नहीं है, ये सवाल बड़ा आसान है। जो डायगोनल होगी हमारे सरकम सर्कल की, सॉरी डायगोनल होगी जो स्क्वायर की, that is nothing but diameter of the circum circle. मैं ऐसे बोलता हूं, diagonal of square that will be equal to diameter of circum circle, short में लिख रहा हूं मैं, है ना। अच्छा, और जो हमारा साइड होगा स्क्वायर का, ये भी आप देख पा रहे होगे, जो साइड होगी स्क्वायर की, that will be diameter of in circle, ठीक है। Side of square that will be diameter of in circle. और आपसे क्या पूछा गया था, find ratio of area, area का रेशियो बताना है हमारे को। तो अल्टीमेटली बेटा ये हम क्या कहेंगे, डायगोनल ऑफ स्क्वायर वो क्या हो जाएगी, रूट टू एक्स। अगर साइड एक्स है, ये आप तो समझते ही है ना, तो let side is x, let side of square x. तो डायगोनल क्या होगी, पाइथागोरस थ्योरम से आप निकाल सकते हो रूट टू एक्स। ये सब बातें मैंने पहले आपको वैसे बता भी रखी हैं। अच्छा जी, तो अब आपको करना क्या है, मैंने क्या बोला था, diagonal of square is, uh, diagonal of square is diameter of circum circle, है ना। तो ये डायमीटर हो गया सरकम सर्कल का एक किस्म से, ठीक है। और, uh, side of square that is diameter of in circle, तो ये हो गया, uh, ये इन, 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 इन सर्कल की कहानी है ना। तो हम क्या कहेंगे, इन सर्कल का जो रेडियस होगा, इन सर्कल का रेडियस, वैसे तो दोनों जगह डिवाइड बाय टू होना फर्क नहीं पड़ता, बट फिर भी मैं कर देता हूँ। तो in circle radius that will be equal to x by two, और circum circle radius root two x by two. मैंने अभी दो मिनट पहले क्या बात बोली बेटा, बाई रेशियो निकालना है ना हमारे को, तो divide by two divide by two वैसे ही उड़ जाना है, पर ठीक है कोई बात नहीं। अच्छा जी, तो अब हम क्या कहेंगे, अ, किसका रेशियो पूछा था, ratio of area of in circle and circum circle, तो in circle is to circum circle निकाल देता हूं मैं, in is to circum circle, ठीक है, सरकम सर्कल। हाँ जी, तो इनका क्या होगा, pi r square x by two का होल स्क्वायर, और इसका क्या होगा, pi root two x by two का होल स्क्वायर। तो पाई पाई कैंसल्ड आउट, तो x square by four divided by x square into two by four, ठीक है, तो it comes out to be two. तो ये ऊपर जाएगा, ये ऐसे रहेगा, x square into two divided by four x square, ये कैंसल्ड आउट, तो one, one is to two. तो finally in is to circum circle क्या आंसर आ रहा है बेटा, वन इज टू टू। चेक करो आराम से, बताओ कोई डाउट आ रहा है तो पूछ लेना। ठीक है? चलो शाबाश, हो गया नोट डाउन, ठीक है, आ रहे हैं आगे। वेरी वेरी इजी, इसमें कुछ था नहीं खास, है ना, इसलिए मैं कहता था बाय टू बाय टू ये दोनों उड़ने हैं क्योंकि रेशियो निकाल रहे थे। चलिए आते हैं आगे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, if wire is bent into shape of square then its radius is इतना, when it is bent into circle then radius of circle is. Very very easy question. Wire है हमारे पास एक सीधी ऐसे, हमने उसको स्क्वायर में बेंड कर दिया, तो मतलब ऐसे स्क्वायर बनाया उससे, तो उसका एरिया कितना आ रहा है 272.25 मीटर। तो मतलब ये अगर साइड x थी तो x square that is equal to 272.25 metre square, ठीक है। तो ये x, ये x, ये x, ये x, तो x स्क्वायर की वैल्यू हमारे को ये गिवन है। When it is bent into circle then radius of circle will be, when it is bent into circle radius of circle will be. तो आप इतना तो समझ ही पा रहे होगे बेटा, जब आपने ये स्क्वायर बनाया है, ये, ये वायर को बेंड करके, तो जब आप सर्कल बनाओगे तो सर्कल का जो, अ, पेरीमीटर होगा, है ना, या सरकमफ्रेंस बोलेंगे हम, सर्कल की जो सरकमफ्रेंस होएगी और ये जो स्क्वायर का जो पेरीमीटर होगा वो एकदम बराबर आएगा। वेरी ऑब्वियस, क्यों? क्योंकि जो ये हमारी, रॉड की लेंथ है तो बराबर है ना, इसी लेंथ को तो हमने मोड़ा है ना, तो इस लेंथ को मतलब ये ये जो हमारे पास रॉड थी उसी को हमने बेंड करके स्क्वायर बनाया था, तो हम क्या कहेंगे, स्क्वायर का perimeter, perimeter of square, perimeter of square that will be equal to perimeter of circle. Perimeter of circle को हम सर्कमफ्रेंस बोलते हैं और कुछ नहीं, वो आपको पता ही होगा। तो सर्कमफ्रेंस ऑफ सर्कल, ये दोनों चीजें बराबर आएंगी बेटा। अच्छा, अब हमारे को पता है पेरीमीटर ऑफ स्क्वायर क्या होगा, फोर एक्स। तो यहाँ से एक्स स्क्वायर की वैल्यू ये थी, तो आप यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाल लेना जो भी आएगी। तो four x that will be equal to circumference of circle. Circumference of circle का फॉर्मूला क्या होता है बेटा, two pi r, two pi r. तो यहाँ से एक्स की वैल्यू हमारे पास निकल चुकी होगी, या तो दो मिनट लगेगा मैं निकाल ही देता हूँ यार, कैलकुलेटर हमारे पास है, नहीं तो फिर किसी को लगेगा कि आधा अधूरा छोड़ दिया सर ने, है ना। एक मिनट लगेगा, मैं दिखाता हूँ। टू सेवन स्क्वायर रूट किसका निकालना है, two seventy two point two five का, टू सेवेंटी टू तो सिक्सटीन पॉइंट फाइव आ रहा है बेटा। तो x की वैल्यू यहाँ से आ रही है सिक्सटीन पॉइंट फाइव। कैलकुलेटर हमारे पास है, GATE में कोई टेंशन ही नहीं है हमारे को। सिक्सटीन पॉइंट फाइव आ गया, तो four into sixteen point five that will be equal to two into twenty two upon seven into r. तो फाइनली बस आपको यहाँ से आर की वैल्यू निकालनी है, तो four into sixteen point five into seven divided by forty four, तो ये इलेवन आ जाएगा। तो sixteen point five into seven divided by eleven, तो ten point five is the answer बेटा। ठीक है, डायरेक्ट हमने सॉल्व करके दिखा दिया आपको, टेन पॉइंट फाइव आएगा। किस में चल रहा था, मीटर्स में चल रहा था आंसर, तो रेडियस किस में आएगा, ऑफ कोर्स मीटर में आएगा। तो ten point five metre is the answer. Very very easy, इसमें ज्यादा कोई खास टेक्निकलिटी थी नहीं। नोट डाउन कर लो बेटा, आ रहे हैं अगले स्लाइड पे। हो गया, ठीक है। चलिए, ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है बेटा, मैं चाहता हूँ एक बार आप इसको होमवर्क में अपने आप ट्राई करो। नेक्स्ट लेक्चर में आकर के मैं आपको इसको प्रॉपरली एक्सप्लेन करूंगा कि कैसे आंसर निकलेगा। है बड़ा आसान काम, कुछ नहीं है, कोशिश करना एक बार, हो जाएगा आपसे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट लेक्चर में यहीं से आगे बढ़ाएंगे। Thank you so much, bye bye. Video अच्छे लगे प्लीज लाइक करना, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर करना। Bye bye.
हेलो एवरीवन, अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है, आप प्लीज़ वीडियोस को लाइक करते रहा करो, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर किया करो ताकि मुझे मोटिवेशन मिले, मैं और ज़्यादा से ज़्यादा काम कर सकूं आप लोगों के लिए। और अगर आप मुझे डोनेशंस देना चाहते हो तो क्यूआर कोड आपको मिल जाएगा आप चैनल बैनर पे राइट हैंड साइड में, ऊपर टॉप राइट में। अगर आप कंप्यूटर पे देख रहे हो तो टॉप राइट कॉर्नर में मिल जाएगा, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप उस लिंक पे क्लिक करके डोनेशन जो भी देना चाहो वो दे सकते हो। डाउट्स की बहुत प्रॉब्लम रहती है स्टूडेंट्स को कि रियल टाइम डाउट्स हम सॉल्व नहीं कर पाते फटाफट से, जैसे चाहे आप पेड कोचिंग में हो चाहे आप फ्री पढ़ रहे हो, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आप जहां से भी कुछ भी पढ़ रहे हो मुझे इसमें दिक्कत नहीं है। आप मेरा टेलीग्राम चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, वहां पे आपके जो भी डाउट्स हैं आप पूछ सकते हो। बहुत ज्यादा एक्टिव ग्रुप है, बहुत सारे स्टूडेंट्स एक्टिव रहते हैं ग्रुप में, फटाफट से आपको रिप्लाई मिल जाएगा। लेकिन और अगर आप और ज्यादा मैनेज्ड वे में चलना चाहते हो, बहुत अच्छे से प्रॉपर मैनेज तरीके से कि डाउट्स अलग अलग हो, हम जैसे टीओसी का अलग चैनल हो, कंपाइलर का अलग चैनल हो, डिजिटल का अलग चैनल हो एंड सो ऑन। तो अलग चैनल वाइज चैनल हमने बना रखा है, बहुत अच्छा सा डिस्कॉर्ड सर्वर हमने मेंटेन किया है, है ना, एक स्टूडेंट ने बना करके दिया था, तो आप उसको भी सब्सक्राइब कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सब कुछ फ्री है भैया ना, मैं किसी चीज के लिए पैसे चार्ज नहीं करता हूँ, everything is free of cost. Donation देना चाहते हो आप, मोस्ट वेलकम, आप दे सकते हो, बट ये सब चीजें मैं आप लोगों के लिए लाइफ टाइम फ्री रखूंगा। डिस्कॉर्ड सर्वर हो गया, टेलीग्राम चैनल हो गया और मेरा YouTube चैनल हो गया, everything will be free of cost. मैं अपने मुंह से कभी कुछ नहीं मांगूंगा आपसे, ठीक है। आप जो देना चाहते हो आप वो मुझे दे सकते हो। Okay, thank you so much, bye bye.